हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand GK test series part 90 के बारे में। और उत्तराखंड की हमारी test series Uttarakhand postmortem classes नाम से जानी जाती है, जिसमें हम दोस्तों 89 पार्ट्स पढ़ चुके हैं। अगर आपने 89 वीडियोस नहीं देखी हुई है तो जरूर देख लीजिएगा। आपके आने वाले एग्जाम्स VDO, VPDO, कनिष्ठ सहायक, सात सौ छियालीस पर पटवारी, लेखपाल, लोअर PCS, अपर PCS, सभी के लिए आपकी ये सारे पार्ट्स बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि इसमें हम हर क्वेश्चन का पोस्टमार्टम क्लासेस पोस्टमार्टम करते हुए चलते हैं। और इसी के बीच बीच में हमने कुछ कुछ सीरीजेस आपको ऐसे दी हुई हैं जो कि हमारी वन लाइनर बेस्ड हैं या फिर डायरेक्टली क्वेश्चन आंसर बेस्ड हैं, जो प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पहले पूछे गए हैं। और आज का दोस्तों हमारा ये नाइन्टीवां पार्ट है, जिसमें भी आज हम उत्तराखंड के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे और इन 20 प्रश्नों का उत्तर आप लोगों को भी खुद से देने हैं। और दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो किसी भी कोर्स से या प्रैक्टिस सेट लगाना चाहते हैं, प्रैक्टिस सेट के बैच से जुड़ना चाहते हैं, तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि 1948 में देहरादून घंटाघर की नींव किसके द्वारा रखी गई थी? तो देहरादून घंटाघर यानी कि देहरादून में जो हमारा क्लॉक टावर स्थित है दोस्तों, इसकी नींव 1948 में सरोजनी नायडू जी के द्वारा रखी गई थी। किसके द्वारा? सरोजनी नायडू जी के द्वारा रखी गई थी। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया दोस्तों? तो देहरादून घंटाघर या देहरादून क्लॉक टावर का उद्घाटन उन्नीस सौ तिरपन में लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा किया गया था। तो देहरादून क्लॉक टावर स्थापना 1948 में इसकी नींव रखी गई सरोजनी नायडू जी के द्वारा और उद्घाटन लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। अब ये तो है दोस्तों देहरादून क्लॉक टावर की बात। अगला हमारा एक क्लॉक टावर है टिहरी, टिहरी घंटाघर जिसे हम बोलते हैं। टिहरी में स्थित क्लॉक टावर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? कीर्ति शाह के द्वारा दोस्तों टिहरी घंटाघर या टिहरी में क्लॉक टावर का निर्माण कराया गया। और कब कराया गया? अठारह सौ सत्तानवे में कराया गया। और महारानी विक्टोरिया के जन्मदिवस के अवसर पर टिहरी घंटाघर का निर्माण कीर्ति शाह के द्वारा किया गया था। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखना है। और यही कीर्ति शाह आगे जाकर अठारह सौ छियानवे में कीर्ति नगर की स्थापना भी करते हैं, जो प्रश्न यूके ट्रिपल एस के द्वारा एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि अल्मोड़ा स्थित जाखन देवी मंदिर में किसके निवास की पुष्टि होती है? शकों की, गंधर्व की, इनमें से किसी की नहीं, या फिर यक्षों की। तो अल्मोड़ा में दोस्तों हमारा जो जाखन देवी मंदिर है वहां से किसके निवास की पुष्टि होती है? यहाँ से दोस्तों यक्षों के निवास की पुष्टि होती है, यानी कि आंसर हो जाएगा क्या, इनमें से कोई नहीं। किसके निवास की पुष्टि होती है अल्मोड़ा में जाखन देवी मंदिर से? यक्षों के निवास की पुष्टि होती है। अब डायरेक्टली आपसे प्रश्न पूछ लेगा दोस्तों कि जाखन देवी मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यक्षों के निवास स्थान के कारण प्रसिद्ध है। जाखन देवी मंदिर स्थित कहाँ पे स्थित है दोस्तों? तो जाखन देवी मंदिर जो हमारा अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण है कि जाखन देवी मंदिर से किसके निवास की पुष्टि होती है दोस्तों? तो यक्षों के निवास की पुष्टि होती है। ऐसे आपसे प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि उत्तराखंड में या किस पुराण में जो हमारे कुमाऊं क्षेत्र में किन्नर, यक्ष, तंगऊ, किरात, गंधर्व, विद्याधर, नाग आदि जनजातियों के निवास का उल्लेख मिलता है? तो उत्तराखंड में दोस्तों ब्रह्म पुराण और वायु पुराण में कुमाऊं क्षेत्र से किन्नर, यक्ष, तंगऊ, किरात, गंधर्व आदि जातियों के निवास का उल्लेख मिलता है। ऐसे आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों कि किस ग्रंथ में कुमाऊं क्षेत्र में किरात, कन्नर, यक्ष, ये कुलिंद, खस आदि जनजातियों के निवास का उल्लेख मिलता है? तो महाभारत ग्रंथ में मिलता है। नाग मंदिरों के कारण कौन सा जनपद प्रसिद्ध है? तो पिथौरागढ़ में दोस्तों सबसे ज्यादा हमारे नाग मंदिर स्थित हैं। कुमाऊं क्षेत्र में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किस जाति या जनजाति के समय पे होता है दोस्तों? तो खसों के समय पे कुमाऊं में सर्वाधिक बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ था। किरात जो थे हमारे, तो प्रश्न ये बनता है कि किरात जनजाति के वंशजों के कुमाऊं पर किस निवास पर स्थित होने की पुष्टि होती है? तो अस्कोट और डीडीहाट वाले स्थान पे ये हमारे रहते थे। किरातों के वंशजों की भाषा क्या थी? मुंडा भाषा थी। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट करने हैं, इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ऐसे ही एक प्रश्न और यहाँ से बनता है कि उत्तराखंड में गंधर्वों और अप्सराओं का निवास स्थान कहाँ माना गया है? तो गंगा द्वार हरिद्वार को गंधर्वों और अप्सराओं का निवास स्थान माना गया है। ये कुछ दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है हमारे, याद रखने हैं। और नागों की राजधानी के रूप में भी गंगा द्वार हरिद्वार को ही जाना जाता है। तो अल्मोड़ा के जाखन देवी मंदिर से हमें यक्षियों के निवास की पुष्टि होती है। किसके दोस्तों? यक्षियों के निवास की पुष्टि होती है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि मेरी तैंतीस कहानियां निम्न में से किसकी कृति है? तो मेरी तैंतीस कहानियां इन ऑप्शनों में से दोस्तों शैलेश मटियानी जी की कृति है। शैलेश मटियानी जी जिन्हें उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार भी कहा जाता है। शैलेश मटियानी का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और यह प्रश्न दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी ने पूछा भी है कि जन्म कहाँ हुआ और कब हुआ। मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैं पहले बता चुका हूँ। अब शैलेश मटियानी जी की कुछ अन्य रचनाओं के बारे में बात कर लेते हैं। मेरी तैंतीस कहानियां, डब्बू मलंग, रहमतुल्ला, पोस्टमैन, प्यास और पत्थर, दो दुखों का सुख, चील अर्धांगिनी, जुलूस, महाभोज, भविष्य और मिट्टी आदि क्या है, इनके पर कुछ प्रसिद्ध कहानियां हैं। किसकी? शैलेश मटियानी जी की। और इनके बारे में जो अन्य रचनाएं थी वो हमने आपको हिंदी वाली वीडियो में भी बता रखी है। ये पॉइंट आप डायरेक्टली नोट डाउन कर लीजिएगा शैलेश मटियानी जी के बारे में। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उन्नीस सौ पचपन में कण्वाश्रम, इसको आप ऐसे कर लीजिएगा, कण्वाश्रम का जीर्णोद्धार किसके द्वारा करवाया गया था? सबसे पहले बात आती है दोस्तों कण्वाश्रम कहाँ स्थित है? तो कण्वाश्रम स्थित है कहाँ पे? पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है। कण्वाश्रम को ही कण्व नगरी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है। प्राचीन समय में दोस्तों उत्तराखंड में हमारे दो प्रसिद्ध विद्यापीठ स्थित थे, एक था कण्वाश्रम और दूसरा था बद्रिकाश्रम। बद्रिकाश्रम चमोली जनपद में स्थित है और कण्वाश्रम हमारा दोस्तों पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है। वर्तमान में इस कण्वाश्रम को हम चौका घाट नाम से जानते हैं, जो कि मालिनी नदी के तट पर स्थित है। यही कण्वाश्रम दोस्तों दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम प्रसंग के कारण भी प्रसिद्ध है। यहीं पर हमारे चक्रवर्ती सम्राट भरत का भी जन्म हुआ था, जिनके नाम से हमारे देश का नाम भारत पड़ा हुआ है। और महाकवि कालिदास ने अपने महाकाव्य अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना कण्वाश्रम से ही की थी और विद्यापीठ के रूप में प्रसिद्ध था। तो प्रश्न पूछा गया है जिसे कण्व नगरी या कण्व ऋषि के आश्रम के रूप में भी जाना जाता है, कालिदास के रचना स्थल के रूप में भी जाना जाता है। ये जो कण्वाश्रम है इसका जीर्णोद्धार किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया दोस्तों डॉक्टर संपूर्णानंद जी के द्वारा, फिर स्वामी संपूर्णानंद जी के द्वारा। कब? 1955 में, ठीक है। इसी के बाद में कोटद्वार भी स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। तो कण्व नगरी या कण्व ऋषि का आश्रम कण्व आश्रम। अगला प्रश्न है दोस्तों कि महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी, ठीक है। तो महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज है कहाँ पे स्थित दोस्तों? देहरादून में स्थित है। और इसकी स्थापना कहाँ पे हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे में महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना हुई थी। उत्तराखंड का राज्य खेल क्या है दोस्तों? फुटबॉल है। और उत्तराखंड का राज्य खेल फुटबॉल को कब घोषित किया गया था? 2011 में उत्तराखंड का राज्य खेल फुटबॉल को घोषित किया गया था। ये पॉइंट भी आपको डायरेक्टली नोट डाउन करना है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में सुमेलित नहीं है, क्या सुमेलित नहीं है दोस्तों? जय विजय पर्वत उत्तरकाशी में स्थित है। गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा हिमनद गंगोत्री हिमनद है। कुमाऊं क्षेत्र की सबसे पवित्र नदी सरयू नदी है। सरुताल उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए दोस्तों, गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा हिमनद या उत्तराखंड का सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर कौन सा? गंगोत्री ग्लेशियर है, जो कि उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। कुमाऊं क्षेत्र की सबसे पवित्र नदी सरयू नदी है, बिल्कुल सही है। गढ़वाल क्षेत्र की सबसे पवित्र नदी हमारी पता है आपको गंगा नदी है, या आप गंगा ऑप्शन नहीं होगा तो भागीरथी को भी सही कर सकते हैं। सरुताल उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए सुमेलित नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जय विजय पर्वत दोस्तों उत्तरकाशी में स्थित होके कहाँ पे स्थित है? उत्तरकाशी में स्थित नहीं है, कहाँ पे स्थित है? चमोली में स्थित है जय विजय पर्वत। और इसी जय विजय पर्वत के मध्य में दोस्तों हमारा क्या स्थित है? विष्णु प्रयाग स्थित है, जहाँ पे अलकनंदा और विष्णु गंगा नदी या फिर अलकनंदा और पश्चिमी धौली गंगा नदी का संगम होता है। और विष्णु प्रयाग को ही पंच प्रयागों में प्रथम प्रयाग के रूप में भी जाना जाता है। तो जय विजय पर्वत कहाँ पे स्थित है? चमोली जनपद में स्थित है, ठीक है। हाथी पर्वत कहाँ स्थित है दोस्तों? चमोली जनपद में। नंदा देवी पश्चिमी और नंदा देवी पूर्वी पर्वत कहाँ स्थित है? चमोली में स्थित है। कामेट पर्वत श्रृंखला, त्रिशूल पर्वत श्रृंखला, ये सभी हमारी जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण दोस्तों कहाँ स्थित है? चमोली जनपद में स्थित है। देख सकते हैं आप विष्णु प्रयाग जय विजय पर्वत के मध्य में स्थित है। और राजबंगा पर्वत, अगर आपसे पूछा जाता है कि राजबंगा पर्वत कहाँ है? टेहरी में स्थित है। और राजबुंगा का किला, राजबुंगा का किला कहाँ स्थित है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि हिमालय की द्वारिका या मंदिरों की नगरी नाम से निम्न में से किस स्थान को जाना जाता है? तो हिमालय की द्वारिका या मंदिरों की नगरी नाम से उत्तराखंड में दोस्तों किसको जाना जाता है? द्वाराहाट को जाना जाता है। हिमालय की द्वारिका, मंदिरों की नगरी या फिर मीठी मूलियों के क्षेत्र के रूप में भी दोस्तों किसको? द्वाराहाट को ही जाना जाता है। और द्वाराहाट कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। क्या द्वाराहाट? द्वाराहाट से पांच किलोमीटर की दूरी पर दोस्तों क्या स्थित है? विभांडेश्वर मंदिर स्थित है। विभांडेश्वर मंदिर शिव का एक प्रसिद्ध मंदिर जो कि उत्तर का काशी भी जिसे कहा जाता है, उत्तर का काशी विभांडेश्वर मंदिर को कहा जाता है दोस्तों। उत्तर का वाराणसी बागेश्वर को कहा जाता है, या बागेश्वर का प्राचीन नाम है, उत्तर का काशी विभांडेश्वर का प्राचीन नाम है। और वहीं उत्तर का काशी उपनाम किसका है? तो वो उत्तर काशी का उपनाम है। अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। और द्वाराहाट में ही दोस्तों क्या स्याल्दे बिखौती का मेला भी लगता है, यह भी आपको याद रखना है। कुमाऊं का खजुराहो, कुमाऊं का खजुराहो भी दोस्तों किसको? द्वाराहाट को ही कहा जाता है। द्वाराहाट में हमारे कुछ मंदिर समूह भी है दोस्तों, जैसे कचरिया मंदिर समूह, मानिया मंदिर समूह, रत्नदेवल मंदिर समूह, और यहीं पर हमारे गुजरदेव मंदिर समूह, बद्रीनाथ मंदिर समूह भी हमारे कहाँ? द्वाराहाट में ही स्थित है। अल्मोड़ा जनपद में यह द्वाराहाट हमारा पड़ता है, ठीक है। चौखुटिया भी द्वाराहाट के पास में स्थित है। तो ये कुछ प्रसिद्ध स्थान आपको दोस्तों यहाँ से याद रखने हैं। द्वाराहाट को हिमालय के द्वारिका, मीठी मिलियों का क्षेत्र भी कहते हैं, मंदिरों की नगरी भी कहते हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि पिंठा संस्कार का संबंध किस जनजाति से है, यानी कि किस जनजाति में पिंठा संस्कार किया जाता है? तो राजी जनजाति में दोस्तों हमारा पिंठा संस्कार किया जाता है। उत्तराखंड की सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? राजी है। उत्तराखंड की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है दोस्तों? वो है थारू। उत्तराखंड में सर्वाधिक साक्षर जनजाति कौन सी है दोस्तों? भोटिया। हिमालय की सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है दोस्तों? भोटिया। उत्तराखंड की सबसे कम साक्षर जनजाति कौन सी है दोस्तों? राजी। और राजी में ही हमारा पिंठा संस्कार का संबंध होता है, ठीक है, याद रखना आपको। और सांग जांगी, सांग जांगी संस्कार भी हमारा राजी जनजाति में ही होता है। और राजी को जनजाति का दर्जा कब दिया गया था? 1967, उन्नीस सौ सड़सठ में दोस्तों राजी को जनजाति का दर्जा दिया गया था। अब यहीं से दोस्तों प्रश्न आता है कि राजी को आदिम जाति का, आदिम जनजाति का दर्जा कब दिया गया था? तो कहीं कहीं उन्नीस सौ पचहत्तर हमारा आंसर आता है, कहीं कहीं पे उन्नीस सौ सड़सठ हमारा आंसर आता है। तो ये आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग फिर कर लीजिएगा, ठीक है। वहीं दोस्तों जो गवन संस्कार है इसका संबंध किससे है? भोटिया जनजाति से गवन संस्कार का संबंध। और ये राजी जनजाति सर्वाधिक कहाँ निवास करती है दोस्तों? तो राजी जनजाति दोस्तों हमारी सर्वाधिक निवास करती है आपका पिथौरागढ़ जनपद में, ठीक है। और राजी जनजाति के प्रमुख देवता के रूप में किसे जाना जाता है दोस्तों? बागनाथ को जाना जाता है, बागनाथ, जिनका मंदिर कहाँ पे स्थित है? बागेश्वर में स्थित है। अगला प्रश्न है, राज्य से लगी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की कुल लंबाई कितना किलोमीटर है? ठीक है, छह सौ पच्चीस किलोमीटर, छह सौ, तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर, छह सौ पचहत्तर किलोमीटर या फिर तीन सौ पच्चीस किलोमीटर। राज्य से लगी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की कुल लंबाई है दोस्तों हमारे कितनी? 625 किलोमीटर। देखिए दोस्तों, उत्तराखंड हमारा एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला है जो कि दो अन्य देशों के साथ अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। एक करता है नेपाल के साथ में और दूसरा करता है चीन या फिर तिब्बत के साथ में, क्योंकि तिब्बत चीन के द्वारा अधिग्रहित है। तो दो देशों के साथ, चीन और नेपाल के साथ अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है और इन दोनों देशों के साथ वह 625 किलोमीटर की अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। अगर हम दोस्तों चीन के साथ बात करें तो चीन के साथ ये साढ़े तीन सौ किलोमीटर की अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, वहीं नेपाल के साथ दोस्तों ये दो सौ पचहत्तर किलोमीटर की अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। और किसके साथ में ये अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा ज्यादा साझा कर रहा है? चीन के साथ में ज्यादा कर रहा है। और अगर चीन को भी दोस्तों अलग अलग करके देखें तो चीन के साथ में एग्जैक्टली सिर्फ 50 किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जबकि तिब्बत के साथ दोस्तों ये कितनी 300 किलोमीटर की सीमा साझा करता है। आप तिब्बत को चीन के द्वारा अधिग्रहित क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, तो इसलिए आपको इनको अलग अलग भी पढ़ना पड़ेगा। उत्तराखंड के कितने ऐसे जिले हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं दोस्तों? पांच जिले हैं। ऊपर से शुरुआत कीजिए, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, यहाँ पे चंपावत और नीचे उधम सिंह नगर। ये पांच जनपद ऐसे हैं दोस्तों जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, जिसमें से उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़ ये चीन या तिब्बत के साथ भी अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं, जबकि पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर ये नेपाल के साथ भी अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। उत्तराखंड में सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? वह है दोस्तों पिथौरागढ़, जो कि चीन और तिब्बत, चीन और नेपाल दोनों के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। ये पॉइंट दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। उत्तराखंड के कितने ऐसे राज्य हैं दोस्तों जो कि अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं, मतलब उत्तराखंड कितने अन्य राज्यों के साथ में अपनी सीमा साझा करता है? तो दो अन्य राज्यों के साथ में दोस्तों हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश के साथ में अपनी अंतर्राज्यीय सीमा साझा करता है। ये पॉइंट भी आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। तो थोड़ा सा जान लेते हैं, चीन और नेपाल के साथ देख सकते हैं, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं चीन को स्पर्श करने वाले जिले, नेपाल को स्पर्श करने वाले जिले। सबसे लंबा अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला है पिथौरागढ़। उत्तराखंड की सीमाओं को दो राज्य, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश। उत्तराखंड का अक्षांशीय विस्तार अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट से लेकर इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट, देशांतरी विस्तार सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से लेकर इक्यासी डिग्री दो मिनट।
उत्तराखंड का विस्तार उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। उत्तराखंड के उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई है 320 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। उत्तराखंड राज्य का आकार कैसा है दोस्तों? आयताकार है उत्तराखंड राज्य का आकार। उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल क्या है? तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल है। और क्षेत्रफल के अनुसार उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? अठारहवां स्थान है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद होने चाहिए। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में गढ़वाल के किस नेता ने अमृतसर अमृतसर के कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया था? तो गढ़वाल के नेता थे कौन दोस्तों? मुकुंदी लाल जी। मुकुंदी लाल जी के द्वारा अमृतसर के कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया गया था। किसके द्वारा? मुकुंदी लाल जी के द्वारा। और मुकुंदी लाल जी के साथ साथ दोस्तों अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी के द्वारा भी अमृतसर के कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया गया था। मुकुंदी लाल मौलाराम के चित्रों को सबसे पहले उत्कीर्ण करने वाले या दुनिया के सामने लाने वाले व्यक्ति कौन थे दोस्तों? मुकुंदी लाल थे। बैरिस्टर मुकुंदी लाल के नाम से भी इनको जाना जाता है। सम नोट्स ऑन मौलाराम रचना किसकी है? बैरिस्टर मुकुंदी लाल जी की ही है। ठीक है, ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं इनके बारे में। अगला प्रश्न बात करते हैं कि राज्य से प्रथम भारतीय बैरिस्टर कौन थे? मतलब उत्तराखंड के प्रथम बैरिस्टर कौन बने थे? तो ये बने थे दोस्तों कौन? अब्बास तैयब जी। अब्बास तैयब जी, ठीक है। और अब्बास तैयब जी ये अठारह सौ चौरासी में राज्य से प्रथम भारतीय बैरिस्टर बनने वाले व्यक्ति थे। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि राज्य के किस जनपद में दाकुनी नृत्य प्रसिद्ध है? चमोली, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर या फिर पिथौरागढ़? तो राज्य के दोस्तों चमोली जनपद में हमारा क्या है? दाकुनी नृत्य प्रसिद्ध है। किस जनपद में? चमोली जनपद में। और दाकुनी क्या है उत्तराखंड में डायरेक्टली प्रश्न पूछा जाता है, तो ये क्या है दोस्तों? एक नृत्य है। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ हमारे उत्तराखंड के अन्य नृत्य भी दिखे गए मैंने, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। जैसे कि पवाड़ा या भड़ो नृत्य कुमाऊं और गढ़वाल दोनों क्षेत्रों में किया जाता है। ऐतिहासिक और अनैतिहासिक वीरों की कथाएं इसमें प्रस्तुत की जाती हैं। और पसवा विभिन्न अस्त्रों शस्त्रों के साथ में कलाबाजियां करते हुए इस नृत्य को करते हैं। और जिस व्यक्ति में देवता आता है उसे क्या बोलते हैं? पसवा नृत्य बोलते हैं। तो पवाड़ा या भड़ो नृत्य भी कुमाऊं गढ़वाल दोनों क्षेत्रों में किया जाता है। ऐसे दोस्तों ये जागर नृत्य भी यहाँ पे जगरिया या बघरिया क्या क्या होते हैं? झोला नृत्य की झोला नृत्य का प्रमुख केंद्र बागेश्वर माना जाता है। वृत्ताकार घेरा बनाकर झोला नृत्य हमारा किया जाता है। गढ़वाल में झोला नृत्य को चांचरी कहकर भी संबोधित किया जाता है। ठीक है, ऐसे बैर नृत्य है, हिरन चित्तल नृत्य है, छोलिया नृत्य है, दनियाला नृत्य, चंफुली नृत्य, थड़िया नृत्य, सरो नृत्य, पौना नृत्य, हारुल नृत्य, बुढ़ियात लोक उत्सव या पांड्यार्थ नृत्य, मंडाण नृत्य, लंगवीर नृत्य, चौफला केदार नृत्य या चौफला नृत्य, तांदी नृत्य, झुमेलो नृत्य, चांचरी नृत्य, छोपती नृत्य, घुघुती नृत्य, भैलो नृत्य, सिपैया नृत्य, रणभूत नृत्य या रणभूत कौतिक, ये सारे नृत्य दोस्तों आप लोग पढ़ लीजिएगा वीडियो पॉज करके, क्योंकि मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ ना, क्योंकि पहले मैं ये चीज़ें आपको बता चुका हूँ, तो बार बार एक ही चीज़ें पढ़ के कोई फायदा है नहीं। आपने पहले की वीडियोस देखी होंगी तो वहाँ पे अच्छे तरीके से पढ़ा होगा, एक बार आप इनको डायरेक्टली पढ़ेंगे तो आपका भी अच्छा खासा रिविजन हो जाएगा। आप देखिए, अगर मैं नृत्य की अलग से वीडियो बनाऊंगा तो तब भी आप लोगों को पढ़ना है। अब मैं दोस्तों यहीं पर आपको ये सारे नृत्य बताते हुए चल जाता हूँ, ठीक है। और इससे पहले भी मैंने ये सारे नृत्य आपको बताए हुए हैं, तो इसलिए मैं इनको बताना अभी जरूरी भी नहीं समझता हूँ, ठीक है। बाकी जो नया क्वेश्चन था देखने नृत्य, ये मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ से आपका प्रश्न है दोस्तों कि बगड़वाल नृत्य, बगड़वाल नृत्य के लिए कौन सा जनपद प्रसिद्ध है, कौन से जनपद में बगड़वाल नृत्य किया जाता है और कौन सी घाटी में बगड़वाल नृत्य किया जाता है। इन दो क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ और यूके ट्रिपल एस ने ये क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार अठारह में अपने एग्जाम में। अगला प्रश्न है दोस्तों कि देवप्रयाग में पाए गए गुहा भित्ति लेख किस शासक के काल में लिखे गए माने जाते हैं? तो देवप्रयाग से दोस्तों हमें जो भी गुहा भित्ति लेख मिलते हैं यह सहजपाल के शासनकाल में लिखे हुए माने जाते हैं, सहजपाल के शासनकाल में, ठीक है। सहजकाल का ही दोस्तों पुत्र कौन होता है? सहजकाल का ही पुत्र, सहजपाल का ही पुत्र होता है, कौन सा? बलभद्र शाह। अपने नाम के आगे शाह की उपाधि लगाने वाला प्रथम शासक कौन होता है? बलभद्र शाह होता है, ठीक है। और सहजपाल दोस्तों परमार राजवंश का कौन से नंबर का राजा होता है? तो सहजपाल परमार राजवंश के बयालीसवें नंबर का राजा होता है, जिसके समय में देवप्रयाग से गुहा भित्तिलेख प्राप्त हुए हैं। तो थोड़ा सा सहजपाल के बारे में जान लेते हैं कि सहजकाल का जो टाइम पीरियड था दोस्तों वह पंद्रह सौ सैंतालीस से पंद्रह सौ पचहत्तर तक, और सहजपाल का समकालीन राजा कुमाऊं में भीष्मचंद, बालू कल्याणचंद और रुद्रचंद थे। इसी के साथ साथ सहजपाल के केंद्र में समकालीन राजा हुमायूं अकबर थे। अकबर द्वारा सहजपाल के कार्यकाल में ही गंगा गंगा जल के स्रोत हेतु, स्रोत का पता लगाने हेतु जो अन्वेषक दल गढ़वाल भेजा गया था, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। और सहजपाल के काल के दोस्तों पांच अभिलेख में देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर से प्राप्त होते हैं, ठीक है, ये पॉइंट भी याद रखना है। सहजपाल को वीर गुणज्ञ सुखद प्रजाया कहकर भी संबोधित किया गया और मानोदय काव्य में सहजपाल को एक चतुर राजा कहकर भी संबोधित किया जाता है। मेनली ये अकबर के समकालीन माने जाते हैं। और अजयपाल का पंचम वंशज या परमार राजवंश के बयालीसवें राजा के रूप में हम सहजपाल को जानते हैं। इनका ही पुत्र होता है दोस्तों कौन हमारा बाद में? बलभद्र शाह, जो कि परमार राजवंश का कौन सा नंबर का राजा होता है? फिर तैंतालीसवें नंबर का राजा होता है। कौन सा? तैंतालीसवें नंबर का राजा होता है। और अपने नाम के आगे शाह की उपाधि लगाने वाला प्रथम शासक भी कौन होता है? बलभद्र शाह होता है। और शाह की उपाधि से किसके द्वारा इसे नवाजा गया था? तो बहलोल लोदी के द्वारा नवाजा गया था। अब दोस्तों आयोग बहलोल लोदी आंसर मानना है तो आपको भी बहलोल लोदी ही करना है। अगर बहलोल लोदी ऑप्शन में नहीं होगा तो फिर आपको अकबर ढूंढना है। अगर अकबर भी ऑप्शन में नहीं होगा तो फिर आप वहां पे बहादुर खान लोदी को भी ढूंढ सकते हैं, इसके द्वारा इनको शाह की उपाधि दी गई। तो अलग अलग नाम यहाँ पे हमें मिलते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, गौरामाई मंदिर कहाँ स्थित है? रानीखेत, रुद्रप्रयाग, नैनीताल। तो दोस्तों गौरामाई मंदिर हमारा कहाँ पे स्थित है? यह रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। कहाँ पे? गौरामाई मंदिर कहाँ पे स्थित है? रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। वहीं दोस्तों आपसे पूछा था कि गौरामाई पर्वत कहाँ स्थित है? तो गौरामाई पर्वत हमारा रानीखेत में स्थित है। गौरीकुंड भी कहाँ स्थित है? गौरीकुंड भी दोस्तों रुद्रप्रयाग जनपद में ही स्थित है। ऐसे प्रश्न बनता है गुरना माता मंदिर कहाँ स्थित है? गुरना माता मंदिर, तो गुरना माता मंदिर हमारा पिथौरागढ़ में स्थित है। तो याद रखना है, गौरामाई मंदिर रुद्रप्रयाग, गौरामाई पर्वत रानीखेत और गुरनामाई मंदिर दोस्तों हमारा पिथौरागढ़ में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्न वन्यजीव विहार समूह में कौन समूह पश्चिम से पूर्व के सही क्रम को प्रदर्शित करता है? केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर, अस्कोट, केदारनाथ, नंदा देवी, अस्कोट, बिनसर, केदारनाथ, अस्कोट, नंदा देवी, बिनसर, नंदा देवी, केदारनाथ, बिनसर, अस्कोट। अब देखिए दोस्तों, अगर आपको जिले पता है, अगर आपको उत्तराखंड का मैप मैप पता है ना, तो ये क्वेश्चन आप आसानी से कर देंगे। अब देखिए प्रश्न क्या है कि कौन समूह पश्चिम से पूर्व की ओर को सही क्रम को दर्शाता है? पश्चिम से पूर्व का क्रम पूछा गया दोस्तों। तो सबसे पूर्व हमारा कौन सा जनपद है? पिथौरागढ़ जनपद है। पिथौरागढ़ जनपद में कौन सा हमारा वन्यजीव विहार है? अस्कोट वन्यजीव विहार है, यानी कि एक और दो, मतलब वन और फोर हो सकते हैं। तो ये दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गए।
अब पश्चिम से पूर्व की ओर को बात की गई दोस्तों, यहाँ पे क्या है? केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर, अस्कोट, और यहाँ पे नंदा देवी, केदारनाथ, बिनसर, अस्कोट। अब आप जिले के क्रम में देखिए कि सबसे इन जनपदों में यहाँ पे केदारनाथ है और यहाँ पे नंदा देवी। केदारनाथ कहाँ पड़ता है? रुद्रप्रयाग जनपद में पड़ता है। और नंदा देवी कहाँ पड़ता है दोस्तों? हमारा नंदा देवी चमोली जनपद में पड़ता है। तो इसमें से पश्चिम में कौन है? रुद्रप्रयाग है, क्योंकि यहाँ पे हमारा रुद्रप्रयाग आता है। रुद्रप्रयाग के यहाँ पे फिर हमारी चमोली की सीमा जुड़ती है और चमोली अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। तो रुद्रप्रयाग में क्या है? केदारनाथ वन्यजीव विहार है। तो ऑप्शन नंबर ए दोस्तों हमारा सही हो जाएगा कि रुद्रप्रयाग जनपद में क्या है? केदारनाथ वन्यजीव विहार है। नंदा देवी वन्यजीव विहार कहाँ पे स्थित है? चमोली जनपद में स्थित है। बिनसर वन्यजीव विहार कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। और अस्कोट वन्यजीव विहार कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। यह है दोस्तों क्या पश्चिम से पूर्व का क्रम। अगर पूर्व से पश्चिम का क्रम पूछता तो इसका ही उल्टा हो जाता है। यही क्रम आपको दोस्तों पर्वतों के संबंध में याद रखना है, दर्रों के संबंध में याद करना है, तारों के संबंध, तालों के संदर्भ में याद रखना है, पर्यटन स्थलों के संबंध में याद रखना है, जनपदों के सीक्वेंस में भी आपको ये सारी सीक्वेंस है याद रखने हैं, तभी आप इस प्रकार के प्रश्नों को टैकल कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ स्थित है? तो देहरादून में दोस्तों हमारा भारतीय वन्यजीव संस्थान स्थित है, बहुत महत्वपूर्ण है। F R I forest institute of India भी कहाँ? देहरादून में ही स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा जिला उसके स्थापना क्रम में सुमेलित नहीं है? बागेश्वर जनपद की स्थापना पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे, कहीं कहीं अठारह सितंबर भी मिलेगी तो आपको दोनों नोट कर लेने हैं, ये तो बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। अगला है चंपावत जनपद की स्थापना पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे, ये भी बिल्कुल सही है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्नीस सौ सत्तानवे हमारे तीन जनपद बनते हैं, कौन से? बागेश्वर, चंपावत और बागेश्वर, चंपावत, चंपावत और रुद्रप्रयाग, ये तीन जनपद हमारे उन्नीस सौ सत्तानवे में बनते हैं। उधम सिंह नगर जनपद की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे गलत है, तो कौन सा सही नहीं है पूछा गया, तो ऑप्शन नंबर बी सही नहीं है, क्योंकि उधम सिंह नगर जनपद की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में ना होकर उन्नीस सौ पिचानवे में होती है। कब होती है दोस्तों? उन्नीस सौ पिचानवे में होती है। और वहीं अगला है हमारा देहरादून जनपद की स्थापना, ये अठारह सौ सत्रह में होती है, बिल्कुल ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले कुमाऊं जिला बनता है अठारह सौ पंद्रह में, कुमाऊं जिला बनता है। अठारह सौ सत्रह में हमारा दोस्तों क्या देहरादून जिला बनता है, और देहरादून जिला को जिला बनाकर मेरठ मंडल या सहारनपुर मंडल में शामिल कर दिया जाता है। और अठारह सौ सत्रह में देहरादून जिला बनता है, लेकिन दोबारा गढ़वाल में कब आता है? उन्नीस सौ पचहत्तर में दोबारा गढ़वाल में आता है, और मेरठ मंडल से इसे फिर गढ़वाल कमिश्नरी या गढ़वाल मंडल में शामिल किया जाता है। उसके बाद में दोस्तों अठारह सौ उनतालीस में हमारा क्या पौड़ी गढ़वाल जनपद बनता है, पौड़ी गढ़वाल जनपद बनता है हमारा अठारह सौ उनतालीस में। और अगर आपसे पूछा जाता है कि कुमाऊं जनपद का सबसे पहले विभाजन कब हुआ था, या कुमाऊं से दो जनपद हमारे कब बने थे, कुमाऊं जिला और ये, तो ये बना था दोस्तों पौड़ी गढ़वाल, क्योंकि पौड़ी गढ़वाल को फिर कुमाऊं जिले से अलग करके ही बनाया गया था। कब? अठारह सौ उनतालीस में। उसके बाद में सीधे आ जाते हैं दोस्तों अठारह सौ इक्यानवे में, और अठारह सौ इक्यानवे में हमारे फिर से दो जनपद बनते हैं, अल्मोड़ा और नैनीताल। और कुमाऊं जिले को खत्म करके कुमाऊं जनपद से ही अलग करके फिर अल्मोड़ा और नैनीताल जनपद हमारे बनते हैं। तो अठारह सौ इक्यानवे तक हमारे तीन जनपद हो जाते हैं, कौन कौन से दोस्तों? पौड़ी गढ़वाल, अल्मोड़ा और नैनीताल। इसके बाद में दोस्तों सीधे आ जाते हैं एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी का भारतीय संघ में विलय होता है और टिहरी गढ़वाल को भी एक जिला बनाया जाता है एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। उसके बाद में क्या होता है दोस्तों उन्नीस सौ साठ, चौबीस फरवरी उन्नीस सौ साठ आपको याद रखना है। चौबीस फरवरी उन्नीस सौ साठ को फिर से दोस्तों तीन जनपदों की स्थापना होती है। कौन कौन से? उत्तरकाशी, पिथौरागढ़ और चमोली। इन तीन जनपदों की स्थापना कब होती है? चौबीस फरवरी उन्नीस सौ साठ को होती है।
इसके बाद में उन्नीस सौ पचहत्तर में हम देहरादून को मेरठ मंडल से दोबारा गढ़वाल कमिश्नरी में शामिल कर देते हैं। इसके बाद में दोस्तों हमारा एक जनपद और बनता है, कौन सा? पौड़ी गढ़वाल जनपद। उन्नीस सौ अट्ठासी में पौड़ी गढ़वाल जनपद की स्थापना होती है कब? सहारनपुर मंडल मंडल के अंतर्गत। और जब हमारे राज्य का गठन होता है नौ नवंबर सन दो हज़ार को, फिर ये जो हमारा हरिद्वार जनपद है, हरिद्वार जनपद उन्नीस सौ अट्ठासी में जिसकी स्थापना हुई है, इसको भी हमारा गढ़वाल मंडल में शामिल कर दिया जाता है। और उन्नीस सौ अट्ठासी के बाद सीधे आना उन्नीस सौ पचानवे में, उन्नीस सौ पचानवे में उधम सिंह नगर जनपद की स्थापना होती है सितंबर उन्नीस सौ पचानवे में, कहीं कहीं अट्ठाईस सितंबर, कहीं कहीं तीस सितंबर, कहीं कहीं दो दिसंबर भी आपको मिलेगा। तो उन्नीस सौ पचानवे जो भी ऑप्शन मिलेगा आपको वहाँ पे सही कर लेना है। और लास्ट में फिर हमारा उन्नीस सौ सत्तानवे में दोस्तों तीन जनपद बनते हैं, चंपावत, बागेश्वर और रुद्रप्रयाग। इतने पॉइंट हमारे ये तेरह जनपद हैं उत्तराखंड में, छह कुमाऊं मंडल में और सात गढ़वाल मंडल में है। अब उत्तराखंड में दोस्तों चार प्रस्तावित जनपद भी हैं। ये चार प्रस्तावित जनपद कौन कौन से हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। और ये जनपद स्थापना के क्रम में दोस्तों एग्जाम में प्रश्न बनता है, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको पूरा पोस्टमार्टम करके बता दिया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ज्वालपा देवी मंदिर पौड़ी में है, ज्वालाजी मंदिर मसूरी में है, ज्वालामुखी मंदिर टिहरी में है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा गया दोस्तों, तो आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये सभी सुमेलित हैं। देखिए ज्वालपा देवी मंदिर पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, बिल्कुल सही है दोस्तों। ज्वालाजी मंदिर मसूरी में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। और ज्वालामुखी मंदिर हमारा कहाँ स्थित है? टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। तो कौन सा सुमेलित है? इसमें से कोई भी नहीं, इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि सभी सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कौशिक समिति का गठन किस वर्ष हुआ था? दो हज़ार तीन, दो हज़ार आठ, उन्नीस सौ चौरानवे या फिर उन्नीस सौ तिरानवे। तो कौशिक समिति का गठन दोस्तों हमारा चार जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को होता है। मुलायम सिंह यादव जी के द्वारा कौशिक समिति का गठन किया जाता है। बहुत सारी किताबों में उन्नीस सौ तिरानवे दिया गया दोस्तों, जो दोस्तों जो कि गलत है। एग्जैक्टली कौशिक समिति का गठन पूछा जाता है तो उन्नीस सौ चौरानवे ही आपको करना है। उन्नीस सौ तिरानवे आपको तब ऑप्शन में करना है जब उन्नीस सौ चौरानवे आपको ऑप्शन में ना दिया हो। या ये याद रखना है, सबसे पहले आपको फर्स्ट प्रायोरिटी उन्नीस सौ चौरानवे को ही देनी है। और मुलायम सिंह यादव जी के द्वारा पृथक राज्य के गठन हेतु रमाशंकर कौशिक की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था, कौशिक समिति, जिसका नाम था। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखना है। थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं, कुछ पॉइंट यहाँ पे दिए गए दोस्तों कि उन्नीस सौ बयानवे में यूकेडी का चमोली के गैरसैंण में एक अधिवेशन हुआ, जिसमें गैरसैंण राज, को राज्य की राजधानी प्रस्तावित किया गया। राज्य की स्थायी राजधानी उस टाइम पे प्रस्तावित किया गया, लेकिन अभी दोस्तों गैरसैंण को इसी कारण हमारा ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया है, जिसे उत्तराखंड का पहला पहला ब्लू प्रिंट माना जाता है। तो उत्तराखंड का पहला ब्लू प्रिंट ब्लू प्रिंट किसे माना जाता है? चमोली के गैरसैंण के अधिवेशन को, यूकेडी का जो अधिवेशन था जिसमें गैरसैंण को राजधानी प्रस्तावित किया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने नगर विकास मंत्री रमाशंकर कौशिक की अध्यक्षता में उत्तराखंड राज्य हेतु एक कैबिनेट समिति बनाई थी और उन्नीस समिति बनाई थी दोस्तों, लेकिन कौशिक समिति का गठन एक्चुअलिटी में कब हुआ था पूछा जाएगा तो आपको उन्नीस सौ चौरानवे ही सही करना है, ठीक है। उन्नीस सौ चौरानवे में कौशिक समिति ने मई उन्नीस सौ चौरानवे में फिर अपनी रिपोर्ट दी और गैरसैंण को राज्य की राजधानी बनाने की सिफारिश की। कौशिक समिति की सिफारिश को इक्कीस जून उन्नीस सौ चौरानवे को स्वीकार कर लिया गया था, ठीक है। और कौशिक समिति के द्वारा दोस्तों कितने मंडल का, तीन मंडल के बारे में बताया गया था कि तीन मंडल होनी चाहिए और कितने जनपदों के, आठ, आठ जनपदों के बारे में बताया गया था कि आठ जनपद का निर्माण होगा, ठीक है। वैसे कहीं कहीं पे आप ये चौदह भी बनते हैं, लेकिन एक्चुअलिटी में हमारा फिर आठ जनपद ही वहाँ पे आता है, ठीक है। फिर इसके बाद में दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं होती हैं। एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को क्या होता है, खटीमा गोलीकांड होता है। दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को दोस्तों क्या होता है, मसूरी गोलीकांड होता है। और यहीं से एक प्रश्न दोस्तों पूछा गया है कि हंसा धनाई और बेलामती चौहान किस कांड में शहीद हुए थे, तो ये मसूरी गोलीकांड में शहीद हुए थे, ठीक है। फिर दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को हमारा क्या होता है, मुजफ्फरनगर गोलीकांड होता है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है।
श्रीअन्न टापू कांड दस नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को होता है। कहीं कहीं आप दोस्तों इसे अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे भी देखेंगे, दोनों ही याद रख लीजिएगा, ठीक है। ये पॉइंट आपको। और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को उस टाइम के प्रधानमंत्री देवगौड़ा के द्वारा, H D Deve Gowda, H D Deve Gowda ji के द्वारा लाल किले से उत्तराखंड राज्य की घोषणा का प्रस्ताव पारित किया गया था और यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया है। इतने पॉइंट आप यहाँ से याद रख लीजिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा कि भीलेश्वर पर्वत, नीलेश्वर पर्वत, सूरजकुंड तथा अग्निकुंड उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? तो भीलेश्वर पर्वत, नीलेश्वर पर्वत, सूरजकुंड तथा अग्निकुंड उत्तराखंड में बागेश्वर जनपद में स्थित है। बागेश्वर जनपद के बारे में कहा जाता है कि इसे व्याघ्रेश्वर, बागेश्वर, उत्तर का वाराणसी आदि नामों से भी जाना जाता है और ये भीलेश्वर और नीलेश्वर पर्वत के मध्य में स्थित है और सूरजकुंड और अग्निकुंड भी हमारा बागेश्वर जनपद में ही स्थित है। बागेश्वर जनपद की स्थापना होती है उन्नीस सौ सत्तानवे में। बागेश्वर में ही लगता है हमारा उत्तरायणी कौतिक मेला, जो कि उत्तराखंड राज्य का सबसे प्राचीन मेला है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि बेरलगाड़, गरगतिया आदि किसकी सहायक नदियां हैं? पूर्वी धौलीगंगा, कोसी, पूर्वी रामगंगा या फिर गौरीगंगा नदी। तो बैरलगाड़, गरगतिया आदि जो हमारी सहायक नदियां हैं दोस्तों, ये किसकी हैं? पूर्वी रामगंगा की सहायक नदियां हैं। और ये पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है दोस्तों? तो कहीं कहीं दिया गया पोंटिंग हिमनद पिथौरागढ़ जनपद, कहीं कहीं दिया गया दोस्तों नामिक हिमनद पिथौरागढ़ जनपद। तो आपको ये दोनों ही याद रखने हैं, पोंटिंग या नामिक ग्लेशियर से या हिमनद से इसका उद्गम होता है, ठीक है। और ये जो हमारी बैरलगाड़ और गरगतिया जो सहायक नदियां हैं किसकी? पूर्वी रामगंगा नदी की सहायक नदी है, ठीक है। अब ये पूर्वी रामगंगा फिर किसकी सहायक नदी है? ये फिर सरयू की सहायक नदी है। फिर सरयू किसकी सहायक नदी है? सरयू फिर काली की सहायक नदी है। और रामेश्वर तीर्थ में, रामेश्वर तीर्थ जो कि पिथौरागढ़ जनपद में पड़ता है, यहाँ पे पूर्वी रामगंगा के साथ में क्या होता है? सरयू का संगम हो जाता है। सरयू और पूर्वी रामगंगा के संगम स्थल के रूप में रामेश्वर तीर्थ को जाना जाता है, जो कि कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। और फिर ये सरयू और काली नदी का संगम कहाँ पे होता है दोस्तों? पंचेश्वर में फिर क्या होती है? सरयू काली से मिल जाती है, जहाँ पे हमारा पंचेश्वर बांध परियोजना भी स्थित है, जो कि अगर इसका निर्माण हो जाता है तो ये भारत की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना हमारी हो जाएगी। अगला प्रश्न है कि राज्य में शिव की जटा या उत्तराखंड का सोना की संज्ञा किस वृक्ष को दी जाती है? तो राज्य में शिव की जटा या उत्तराखंड का सोना की संज्ञा दी जाती है दोस्तों किसको? बांज के वृक्ष को, बांज के वृक्ष को। और बांज के वृक्ष का हमारा वैज्ञानिक नाम क्या है? क्वर्कस, क्वर्कस ल्यूकोटाइकोफोरो। क्या है? क्वर्कस ल्यूकोटाइकोफोरा बांज का हमारा वैज्ञानिक नाम है। और एक बांज का वृक्ष हमें पांच करोड़ का फायदा बना उठा देता है दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है, क्योंकि हमें चारा भी देता है, पानी भी देता है, पत्तियां भी देता है, चार हर और इसमें जो लखमियाओ पाए जाते हैं या इसके जो बाहर पे सरफेस होती है जो हरे हरे कलर की, उसके औषधि निर्माण में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण वृक्ष माना जाता है बांस के वृक्षों को। इसी कारण से राज्य में शिव की जटा या फिर उत्तराखंड का सोना कहकर भी संबोधित किया जाता है, ठीक है। और बांस की मुख्यतः तीन प्रजातियां पाई जाती हैं, ओक की मुख्यतः तीन प्रजातियां पाई जाती हैं, बांज, खरसू और एक और होती है हमारी, वो आप याद रखिएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि निम्न में से सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित पर्वत कौन सा है? त्रिशूल पर्वत, चौखंबा पर्वत, द्रोणगिरी पर्वत या फिर सतोपंथ पर्वत। और इस क्वेश्चन का आंसर आपको दोस्तों कमेंट बॉक्स में देना है। और आज की इस वीडियो में दोस्तों इतने ही प्रश्न करते हैं, हमने बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करी आज की इस वीडियो में। करीबन करीब उन्नीस प्रश्नों हमने पढ़ लिए हैं और ये बीसवां प्रश्न मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया है। और आप एक्चुअलिटी में देखिए दोस्तों, उन्नीस प्रश्नों से मैंने आपको कितने, कम से कम दो सौ फैक्ट बताए होंगे, कम से कम दो सौ क्वेश्चन हमने यहाँ पे कवर कर लिया अगर हम ऑनलाइनर फॉर्मेट में इन क्वेश्चन को कवर करते हैं। बाकी मैं जल्दी जल्दी क्यों चलाऊं, इसलिए चला हुआ हूँ क्योंकि ये सारे प्रश्न बहुत सरल से टाइप के हैं, आपको मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ और पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो दोस्तों फिर से कह रहा हूँ देख लो यार, एग्जाम में आपकी बहुत काम आने वाली है। और प्रैक्टिस सेट जरूर अटेम्प्ट करो, एटलीस्ट आप पेड नहीं ले सकते दोस्तों तो कोई भी प्रैक्टिस सेट की बुक ले लो, आपकी मार्केट में आ जाएगी, वहाँ पे वहाँ से प्रैक्टिस सेट अटेम्प्ट करो, या फिर हमारे कोर्स से भी आप जुड़ सकते हो प्ले स्टोर में एप्लीकेशन से, या फिर किसी और के कोर्सेज से भी आप जुड़ सकते हो। लेकिन प्रैक्टिस सेट दोस्तों जरूर लगाओ। अगर आपकी तैयारी अच्छी है, अगर आप लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस देना भी कंपलसरी हो जाता है दोस्तों, क्योंकि प्रैक्टिस से आपको अपनी गलतियों के बारे में पता चलता है, आपके स्कोर के बारे में पता चलता है, आपकी तैयारी के लेवल के बारे में पता चलता है, आपके मेंटलिटी लेवल के बारे में पता चलता है कि आप प्रेशराइज्ड कंडीशन में आपकी जो गैसनेस होती है, आपकी जो थिंकिंग है वह कितनी सही जा रही है, आप कितना अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं। तो इसलिए प्रैक्टिस सेट को जरूर अटैम्प्ट कीजिए। पेड नहीं खरीद पा रहे तो फ्री वाले तो फ्री भी अटैम्प्ट करो यार, एप्लीकेशन में है वहाँ से अटैम्प्ट कर लो, या फिर पहले भी हम बहुत सारे प्रैक्टिस सेट में यूट्यूब पे करा चुका हूँ, उनको अटैम्प्ट कर लो। यूट्यूब पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो बनाई हुई है, उनको अटैम्प्ट कर लो। सभी जो चीज़ें हैं ये आप अटैम्प्ट कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।